बैंड बाजा और बारात और अगले ही पल लाशों का ढेर। यह घटना है 15 अगस्त 2009 की कुवैत में एक शादी का जश्न चल रहा था। लोग शादी की खुशी में झूम रहे थे, लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ कि वहां तीन मिनट के अंदर ही सत्तावन लोगों की जिंदगी चली गई। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन सत्तावन मौतों की जिम्मेदार सिर्फ तेईस साल की एक महिला थी। तो क्या है इस घटना की पूरी कहानी, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। तारीख थी 15 अगस्त 2009। कुवैत के जाहरा गवर्नरेट में एक शादी के जश्न की तैयारी पूरे जोर शोर से चल रही थी। ये शादी थी 36 साल के तेल कारोबारी जायद जफीरा की। जायद के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी और इसकी झलक शादी की तैयारी में भी दिखाई दे रही है। शादी में सजावट के लिए नीदरलैंड से स्पेशल फूल मंगाए गए थे। वहीं आलीशान टेंट बनाने के लिए अमेरिका से कारीगर आए हुए थे। अरब देशों में ऐसा होता है कि शादी के लिए एक ही जगह पर दो अलग अलग टेंट बनाए जाते हैं। एक टेंट पुरुषों के लिए होता है, वहीं दूसरा टेंट महिलाओं और बच्चों के लिए। जायद की शादी में दूल्हा दुल्हन के लिए भी एक अलग स्पेशल टेंट बनाया गया था। खैर, सारी तैयारी पूरी हुई। शाम ढलते ही रिश्तेदारों का आना शुरू हुआ। तरह तरह के लजीज और जायकेदार खानों के साथ दावत की शुरुआत हुई। ट्रेडिशनल डांस एंड म्यूजिक से शादी की महफिल सराबोर हो चुकी थी। एक टिपिकल कुवैती शादी की तरह यहां भी सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन तभी अचानक कुछ ऐसा हुआ कि लोग सिचुएशन समझ पाते उससे पहले ही इकतालीस लोगों की लाशें बिछ चुकी थीं। दरअसल हुआ यह कि शादी के जश्न के बीच ही महिलाओं के टेंट में आग लग गई। ये पूरा टेंट जिस मटेरियल से बनाया गया था वह हाईली इन्फ्लेमेबल था। इस वजह से जैसे ही आग की शुरुआत हुई, यह आग पलक झपकते ही पूरे टेंट में फैल गई। टेंट में फायर सेफ्टी का कोई इंतजाम नहीं था और इतनी भीड़ के बावजूद वहां से बाहर निकलने का सिर्फ एक रास्ता था। आग लगने के बाद बाहर निकलने की कोशिश में वहां भगदड़ मच गई। सिर्फ तीन मिनट के अंदर ही पूरा टेंट आग की लपटों से घिर गया। आग की लपटें इतनी तेज थीं कि टेंट के अंदर का तापमान 500 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। कुछ ही मिनट के अंदर यह पूरा टेंट जलकर खाक हो गया और ऐसा जख्म दे गया जिसे कुवैत के इतिहास में कभी भुला नहीं जा सकता है। इस घटना में इकतालीस महिलाएं और बच्चे टेंट के अंदर ही जलकर मर गए। इनकी बॉडी इतने बुरे तरीके से जली थी कि उनकी पहचान के लिए डीएनए टेस्ट की मदद लेनी पड़ी। इसके अलावा सौ से ज्यादा महिलाएं बुरी तरह जख्मी हो चुकी थीं। इनमें कई महिलाएं ऐसी थीं जो पूरी तरह झुलस चुकी थीं। आनन फानन में इन सभी को हॉस्पिटल पहुंचाया गया। हॉस्पिटल जाने के बाद इलाज के दौरान भी लगभग सोलह महिलाओं की मौत हो गई। मरने वालों की कुल संख्या सत्तावन हो गई और लगभग नब्बे लोग जख्मी हो गए। इस घटना में मरने वाली कई महिलाएं अपने जले हुए शरीर के बेइंतहा दर्द को महीनों तक झेलते रही और फिर उनकी मौत हो गई। वहीं कई महिलाएं ऐसी थीं कि जिनके शरीर पर जलने के दाग हमेशा के लिए रह गए। गौर करने वाली बात यह है कि ये आग महिलाओं के लिए बनाए गए टेंट में लगी थी। इस वजह से इस हादसे का शिकार होने वाली सभी महिलाएं और छोटे बच्चे ही थे। फॉर्चुनेटली दूल्हा और दुल्हन दोनों अपने लिए बनाए गए स्पेशल टेंट में थे। इस वजह से इस हादसे में इनकी जान बच गई। इस भयावह हादसे ने पूरे कुवैत को हिलाकर रख दिया था। कुवैत के पिछले कई दशकों के इतिहास में किसी हादसे में एक साथ इतने लोगों की जान नहीं गई थी। कुवैत समेत पूरी दुनिया में यह खबर हेडलाइंस बनी, हर कोई यह जानना चाह रहा था कि आखिर यह आग लगी कैसे। चूंकि कुवैत एक बेहद गर्म देश है, जिस जगह पर शादी का आयोजन किया जा रहा था वहां का तापमान भी लगभग 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास था। तो पहली नज़र में पुलिस का ऐसा मानना था कि ज़्यादा टेम्परेचर की वजह से शॉर्ट सर्किट हुआ होगा और फिर इसी वजह से आग लग गई होगी। लेकिन पुलिस को अपनी शुरुआती जांच में टेंट के पास ही पेट्रोल के कुछ डब्बे मिले थे, जिससे पुलिस का शक हादसे से हटकर एक सोची समझी साजिश की तरफ घूम गया। पुलिस ने शादी का आयोजन करने वाले दूल्हे जायद ज़फीरा से पूछताछ शुरू की। नई नवेली दुल्हन से भी पूछताछ की गई, लेकिन इन दोनों में से किसी ने भी हादसे के पीछे किसी भी तरह की साजिश होने से इनकार कर दिया। पुलिस ने और भी कई लोगों से पूछताछ की। दूल्हा दुल्हन से पूछताछ करने के बाद पुलिस ने जायद की पहली पत्नी नासरा यूसुफ मोहम्मद al-Enezi से भी पूछताछ की। पुलिस की ओर से नसरा से सवाल किया गया कि शादी वाली रात आप कहाँ थी? नसरा ने जवाब दिया कि वह अपने घर पर अपने दोनों बच्चों का ख्याल रख रही थी। इसके अलावा उसने पुलिस को और कुछ नहीं बताया। इस पूछताछ से भी पुलिस को कुछ खास क्लू नहीं मिल सका। पुलिस की तफ्तीश जारी थी और इस केस को लेकर कुवैत के लोगों का गुस्सा भी बढ़ रहा था, क्योंकि पुलिस अब तक इस हादसे की वजह के बारे में पता नहीं लगा सकी थी। इन तीनों से पूछताछ करने के बाद पुलिस ने नासरा की नौकरानी से पूछताछ करने का फैसला किया और पुलिस का यह फैसला ही इस केस का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। नौकरानी ने पुलिस को बताया कि उसने शादी वाली रात नासरा को टेंट के ऊपर कुछ डालते हुए देखा था। पुलिस को टेंट के पास से पेट्रोल के डब्बे ऑलरेडी मिल चुके थे। नौकरानी के स्टेटमेंट के बाद शक की सुई नासरा की तरफ घूम गई। पुलिस के पास कई सारे सवाल थे। इन सारे सवालों के जवाब के लिए पुलिस ने नासरा को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने नासरा से दनादन सवाल दागने शुरू किए। पहले तो वह सारे सवालों को टालती रही, लेकिन जब पुलिस की सख्ती बढ़ी तब वह टूट गई और फिर उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया। नासरा ने बताया कि हाँ, शादी वाले टेंट में मैंने ही आग लगाई थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरा शौहर दूसरी शादी करें। मैं अपने शौहर को किसी दूसरी महिला से बांटना नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने ऐसा किया। जायद की पहली शादी नासरा से ही हुई थी। शादी के थोड़े समय बाद ही नासरा प्रेग्नेंट हो गई और उसने एक बेटे को जन्म दिया। बेटे के जन्म के कुछ साल बाद उसकी एक बेटी भी हुई। नासरा शॉर्ट टेम्पर्ड तो थी ही, साथ ही वह थोड़ी मंदबुद्धि भी थी। इसी वजह से वह कई बार अपना गुस्सा अपने मासूम बच्चों और यहां तक अपने पति के ऊपर भी निकाल देती थी। अनफॉर्चुनेटली उसके दोनों बच्चे भी डिसेबल्ड पैदा हुए थे। इन सारी वजहों से जायद नसरा से दूर जाने लगा। उसके मन में दूसरी शादी का ख्याल आने लगे और वैसे भी अरब देशों में दो या तीन शादी करने का रिवाज बहुत आम है, तो जायद भी इस्लामी कानून के अनुसार मिले चार शादी करने के हक का फायदा उठाते हुए दूसरी शादी की तैयारी करने लगे। नासरा को जब पता चला कि जायद दूसरी शादी करने जा रहा है, तब वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हुई। जायद से उसकी लड़ाई भी हुई, लेकिन वो पहले ही दूसरी शादी का फैसला कर चुका था, इसलिए नसरा के किसी भी गुस्से का उस पर कोई असर नहीं हुआ। जायद ने अपने लिए दुल्हन की तलाश शुरू की। लड़की मिल जाने के बाद पूरे धूमधाम से शादी की तैयारी शुरू की गई। इधर जायद अपनी नई दुल्हन के साथ शादी की तैयारी में मशगूल था तो उधर नासरा ये सोचकर परेशान हो रही थी कि जायद अब उसकी ज़िंदगी से दूर हो रहा है। नासरा के अंदर मन ही मन में काफ़ी कुछ चलने लगा। इस्लामी कानून के अनुसार दूसरी शादी करने के लिए पहली पत्नी की रजामंदी ज़रूरी होती है। शादी की तारीख तय होने के बाद जायद दूसरी शादी करने के लिए नासरा से इजाज़त लेने गया। नासरा तो गुस्से में तप रही थी, लेकिन फिर भी उसने जायद को दूसरी शादी करने की इजाज़त दे दी। जायद खुश था कि नासरा आसानी से मान गई, लेकिन यहाँ तो नासरा के मन में कुछ और ही चल रहा था। वो इस शादी को अपनी रजामंदी ना देकर रोकने के बजाय बड़े ही खतरनाक तरीके से रोकने का प्लान बना रही थी। आखिरकार शादी का दिन भी आ गया। सारे दोस्त और रिश्तेदार शादी वाली जगह पर पहुंचकर जश्न में डूब गए और तभी रात नौ बजकर बीस मिनट के आसपास नासरा वहां पहुंच गई और उसने महिलाओं वाले टेंट में आग लगा दी। इस तरह से तेईस साल की एक अकेली महिला ने सिर्फ तीन मिनट के अंदर सत्तावन महिलाओं और बच्चों की जिंदगी खत्म कर दी। हालांकि पुलिस के साथ पूछताछ में नासरा ने बताया कि उसका इरादा इतने सारे लोगों को मारने का नहीं था, वो तो बस जायद और उसकी दुल्हन को मारना चाहती थी, लेकिन गलती से उसने दूसरे टेंट में आग लगा दिया। कुछ रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया कि नासरा का इरादा किसी को मारने का नहीं था, बल्कि वो बस शादी के जश्न को बर्बाद करना चाहती थी। उसका इरादा जो भी रहा हो, लेकिन सच्चाई यह थी कि उसकी वजह से सत्तावन इंसानों की मौत हो चुकी थी। नासरा ने अपना गुनाह कबूल कर लिया और फिर इस केस की सुनवाई शुरू हुई। इस केस में पब्लिक इंटरेस्ट भी काफी बढ़ चुका था और दुनिया भर की निगाहें इस केस पर टिकी हुई थीं। कोर्ट में केस की सुनवाई शुरू हुई, तब नासरा अपने बयान से मुकर गई। उसने कहा कि उसका पहला कबूलनामा पुलिस की दबाव की वजह से था, तो फिर वो टेंट के ऊपर क्या डाल रही थी? इस सवाल के जवाब में उसने कहा कि वो जायद को हासिल करने के लिए काला जादू कर रही थी और वो एक जादुई पानी टेंट के ऊपर डाल रही थी। इस वाहियात जवाब का कोर्ट के ऊपर कोई असर नहीं हुआ और अदालत ने उसे आरोपी मानते हुए ही सुनवाई जारी रखी। इस्लामी कानून के अनुसार अगर पीड़ित परिवार कातिल को माफ कर दे तो उसकी सारी सजा माफ हो जाती है, लेकिन नासरा के केस में जान गंवाने वाली सत्तावन महिलाओं और बच्चों में से किसी के भी परिवार ने उसे माफ नहीं किया। कोर्ट में सुनवाई पूरी हुई और उसे सत्तावन हत्याओं का अपराधी मानते हुए मौत की सजा सुना दी गई। कुवैत में एक और कानून है जिसके अनुसार अगर आरोपी महिला प्रेग्नेंट हो तो उसके मौत की सजा को उम्र कैद की सजा में बदल दी जाती है। मौत की सजा मिलने के बाद नासरा ने अदालत में यह दावा किया कि वह प्रेग्नेंट है, लेकिन कुछ समय बाद जब उसकी मेडिकल जांच कराई गई तब उसका यह दावा भी झूठा साबित हुआ। तब उसने ये कहानी बनाई कि उसके पति ने एक जेल कर्मी की मदद से उसके खाने में कुछ दवाई मिला दी थी, जिसकी वजह से उसका गर्भपात हो गया। खैर, अदालत में नासरा की कोई चालाकी काम नहीं आई और उसकी मौत की सजा बरकरार रही। 2017 में छह और अपराधियों के साथ उसे भी फांसी के फंदे पर लटका दिया गया। इस तरह से तीन मिनट में सत्तावन जिंदगी खत्म करने वाली नासरा की कहानी भी खत्म हो गई। दोस्तों, आपको क्या लगता है, नासरा को जो सजा मिली वह सही थी या नहीं? कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.